पंजाब विधानसभा चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहे हैं, आम आदमी पार्टी में बगावत के सुर टिकट बंटवारे को लेकर तेज होते जा रहे हैं। इस बार होशियारपुर जोन से पार्टी के एक्स कोऑर्डिनेटर वीरेंद्र सिंह परिहार ने पार्टी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। परिहार ने आरोप लगाया है कि जिन लोगों ने पार्टी को पैसे दिए हैं, उन्हें ही टिकट बेची गई है। साथ ही पार्टी फंड को लेकर भी आम सुप्रीमो अरविंद केजरीवाल और पार्टी के तमाम बड़े नेताओं पर विदेश से गलत तरीके से फंडिंग करने के आरोप लगाए हैं। परिहार ने सांसद भगवंत मान, पंजाब के पार्टी कन्वीनर गुरप्रीत घुग्गी, आप नेता सुखपाल खेरा, कंवर संधू, हिम्मत शेरगिल पर गलत फंडिंग के आरोप लगाते हुए इसकी सीबीआई से जांच की मांग की है। आपको बता दें कि परिहार ने यह आरोप चंडीगढ़ में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान लगाए। चुनाव के मद्देनजर जिस तरह से पार्टी के कई कार्यकर्ताओं और नेताओं ने पार्टी का विरोध करना शुरू किया है और पार्टी पर टिकट बेचने के आरोप लगाए हैं, उससे काफी हद तक पार्टी की चुनाव से पहले ही छवि खराब हो गई है, जिसका फायदा इन चुनावों में अकाली दल और कांग्रेस को होने वाला है।
ਤੇ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰੈਸ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਇਹ ਅਪੀਲ ਆ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਜੀ ਨੂੰ ਕਿ ਸੰਜੇ ਸਿੰਘ, ਦੁਰਗੇਸ਼ ਪਾਠਕ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵਿਚਲੇ ਦਲਾਲ ਬਣੇ ਵੇ ਚੰਦਨ ਸਿੰਘ ਨੇ ਇਹ ਪੈਸੇ ਲੈ ਕੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਟਿਕਟਾਂ ਵੇਚੀਆਂ ਤੇ ਸਾਤੇ ਵੀ ਮੰਗ ਰਹੇ ਆ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਅਪੀਲ ਕਰਦੇ ਆ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਿਲਾਫ ਕਾਨੂੰਨੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਟੀਮਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਵਾਪਸ ਬੁਲਾਇਆ ਜਾਵੇ।